Hello friends, welcome back to my channel. Winter start होते ही गार्डन में बाहर सी आ जाती है। इतने सारे फ्लावर हैं जो हम winter में लगा सकते हैं और एक से बढ़कर एक सुंदर फूल हैं फ्रेंड। ये देखिए मेरे मैरीगोल्ड है, ये मैंने माला में, हम जो पूजा में माला यूज़ करते हैं उससे ग्रो किया था और ये मैंने कटिंग से लगाया था। इसका मेन प्लांट दूसरा है, उसमें से कटिंग ले लेके मैंने पॉली बैग में लगा दिया था। लेकिन winter गार्डन आने के साथ साथ फ्लावर तो बहुत हो जाते हैं, लेकिन हमारे वो प्लांट्स जो हम winter से पहले हमने लगाए थे और उसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही थी, ऐसे बहुत सारे प्लांट हैं जो winter आने के बाद फ्लावरिंग देना बंद कर देते हैं। उन्हीं में से एक है portulaca और mossrose. इनमें गर्मियों भर तो काफ़ी अच्छी भर भर के फ्लावरिंग हुई, लेकिन अब इसमें फ्लावर आना बंद हो गए। मेरे जितने भी mossrose और 9 o'clock plant के जितने भी प्लांट है उनमें किसी में भी ना तो बड आ रहे हैं और ना ही फ्लावरिंग हो रही है। आपके साथ भी फ्रेंड्स ऐसा होता होगा। मैं आपको अपने सारे पॉट एक एक करके दिखा रही हूँ कि एक भी प्लांट में फ्लावरिंग नहीं हो रही है, लेकिन हम इनको कैसे सेव कर सकते हैं और इसमें फ्लावरिंग कैसे पा सकते हैं, ये मैं अपने आगे की वीडियो में बताऊंगी फ्रेंड्स। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने हैंगिंग प्लांटर बनाया था, इसमें भी मैंने portulaca लगाया था जिसमें अब फ्लावरिंग बंद हो चुकी है और आपको एक भी बड दिखाई नहीं दे रही होगी फ्रेंड्स। बस इसको हम हमें अब हमें कैसे भी करके नेक्स्ट सीजन तक के लिए बचा के रखना है। आज की वीडियो में आपको बहुत ही इजी ट्रिक बताने वाली हूँ कि हम अगले सीज़न के लिए इन सारे प्लांट को सेव करके कैसे रख सकते हैं और winter में भी इनसे बहुत अच्छी फ्लावरिंग कैसे ले सकते हैं। ये मेरे लिए भी एक नई बात है कि winter में भी मेरे portulaca में भर भर के फूल आ रहे हैं। ये वो प्लांट है जो मैंने अलग अलग पॉट में लगा रखे हैं। आप भी सोच रहे होंगे कि फ्लावर तो आ नहीं रहे हैं, फिर ये कैसे बोल रही है कि फ्लावर भर भर के आ रहे हैं। एक मिनट रुकिए फ्रेंड, मैं आपको एक अचंभा दिखाती हूँ जो मेरे लिए भी पहली बार हुआ है। जिस तरीके से हम मिलजुल के फैमिली में साथ रहते हैं और सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं, मुझे लगता है प्लांट्स के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है कि अगर प्लांट्स को हम अलग रख देते हैं तो वो सर्वाइव नहीं कर पाता है क्लाइमेट के अकॉर्डिंग। लेकिन जब हम प्लांट्स को आपस में मिक्स करके एक दूसरे के साथ रखते हैं तो एक दूसरे के सपोर्ट से ये अपनी ज़िंदगी जीते रहते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर आपको दिख रहा होगा ये मेरे प्लांट्स पहले के हैं जब इसमें फ्लावरिंग हो रही थी, अभी लेटेस्ट में इनमें फ्लावरिंग बंद हो चुकी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा सबसे बड़ा अजूबा है जो मैं आपको दिखाने वाली, मेरे लिए, आपके लिए शायद ना हो लेकिन मेरे साथ ऐसा हुआ है। शाम को छः साढ़े छः बज रहे हैं, मेरे अदर प्लांट्स जो डेली वाले हैं वो खिल के बंद भी हो चुके हैं, portulaca अभी भी खिला हुआ है और आप इनके फ्लावर का साइज देख सकते हैं। और ये नवंबर एंड होने को है।
तो ऐसा कैसा हो रहा है हो रहा है फ्रेंड्स? क्योंकि मेरे जितने भी प्लांट्स जो मैंने अलग लगा रखे थे, जो हैंगिंग में या गमलों में लगा रखे थे, उनमें किसी में भी फ्लावर नहीं आ रहे, ऑलमोस्ट डोरमेंसी में जा चुके हैं। नेक्स्ट सीज़न में ही उनमें फ्लावरिंग होगी जब उनको रिपोर्ट किया जाएगा। लेकिन ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, इसमें अभी भी फ्लावरिंग हो रही है, डेली फ्लावरिंग हो रही है। मैं सोच रही थी पहले कि इसको भी कट करके कंपोस्ट में डाल दूं, लेकिन इसमें फ्लावरिंग बंद ही नहीं हो रही, तो मैं इसको काट ही नहीं पा रही हूँ। और मैं सोच रही हूँ जब इसमें फ्लावरिंग हो ही रही है तो काटने की ज़रूरत भी क्या है इसको। नेक्स्ट सीज़न के लिए जब हमारे गमले में लगे हुए प्लांट हैं उनको हम रिपोर्ट कर लेंगे। ये अभी अच्छी खासी फ्लावरिंग दे रहा है तो चलने देते हैं इसको। और ना ही इन प्लांट्स में मिलीबग का कोई अटैक हुआ है। और फ्लावर का साइज़ भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा है। और ये मेरे, ये जो मेरी सिंटेक्स की टंकी है, ये भी एक तरीके से मेरे मिनी गार्डन का काम करता है। इसमें मैं अपनी कई सीडलिंग भी लगा लेती हूँ और कई सारे प्लांट जो मुझे लगता है कि ये अब बचेंगे नहीं, उनको मैं इन्हीं प्लांटों के बीच में छुपा के लगा देती हूँ तो काफ़ी अच्छे चल जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें मैंने कुछ और भी कलर के मेरे पास अलग-अलग कलर की mossrose के चार पांच कलर है मेरे पास 9 o'clock के। तो ये मेरा येलो वाला portulaca है, इसकी भी मैंने कटिंग लगा दी है इसमें। और बाकी जो येलो, रेड और पिंक कलर के जो मेरे पास mossrose हैं वो भी मैंने इसमें एक एक स्टिक लगा दी है, इसी वजह से कि जिस तरीके से ये चल रहे हैं उसी तरीके से ये भी लग जाएंगे। मेरे हाइब्रिड वाले mossrose हैं जो मोस्टली winter में हमेशा चले ही जाते हैं मेरे पास, तो अगली बार से मुझे कहीं ना कहीं से कटिंग लेके आना पड़ता है। लेकिन इस बार मैंने इस portulaca को देखते हुए कि अगर ये winter में सर्वाइव कर रहा है तो बाकी प्लांट की कटिंग भी मैं इसमें एक एक दो दो लगा देती हूँ, ताकि जब इनका सीजन आएगा तो इसी में से निकाल के मैं लगा दूंगी। और इसमें जो मेरे mossrose लगे हुए हैं उसमें भी बड आ रही है अभी। और ये देखिए फ्रेंड, आप मेरी मेरी पूरी टंकी को देख सकते हैं, इसमें एक साथ कई प्लांट लगे हुए हैं। मोस्टली तो मैंने इस टंकी को आम के प्लांट के लिए रखा था कि मैं इसमें आम का प्लांट लगा हुआ है मेरा इसमें, लेकिन वो अकेला सर्वाइव नहीं कर पाया। एक प्लांट मेरा ऑलरेडी डेड हो चुका था, इसलिए मैं इस बार एक दूसरा प्लांट लेके आई। अभी जब मैं winter के प्लांट लेने गई थी तो उसके साथ मैं एक ग्राफ्टिंग वाला मैंगो प्लांट भी लेके आई हूँ, जो मैंने इसमें लगा दिया है। लास्ट वाला मेरा इसमें अकेला लगा हुआ था, उस टाइम मैंने इसमें कोई प्लांट नहीं लगाए थे तो वो बच नहीं पाया। लेकिन अब मैंने सारे प्लांट मिला जुला के लगा दिए हैं, तो अब इसमें सैम्पलिंग भी चल जाती है, कटिंग भी लग जाती हैं और बाकी की सब्जियों के प्लांट भी लग जाते हैं और बाकी जो इसमें मेन प्लांट लगे हुए हैं वो भी चल रहे हैं। तो आप भी इसी तरीके से जिन प्लांटों को आप नहीं बचा पा रहे उन प्लांट्स को आप अपने बड़े प्लांट के नीचे, जिसमें आपके बड़े पौधे लगे हुए, उनके साथ नीचे मिक्स करके लगा दीजिए, ताकि उनकी छत्र छाया में वो बचे रहेंगे। मैंने तो ऐसे ही किया है फ्रेंड्स, मैंने सारे प्लांट्स जो मेरे सर्वाइव नहीं कर रहे थे मैंने इनके नीचे एक एक कटिंग लगा दी है, ताकि नेक्स्ट सीज़न तक मैं उनको ओवर वाटरिंग से या फिर वेदर जब चेंज होता है उसकी वजह से जो भी प्रॉब्लम आती है उनसे वो बचे रहें। तो आप भी ये ट्रिक यूज़ कीजिए फ्रेंड्स और अपने प्लांट को नेक्स्ट सीज़न के लिए बचा के रखिए। Bye bye.